एक 9 साल की बच्ची के साथ दरिंदगी के मामले में कोट ने बच्ची को इनसाफ दिलाया है। उदैपुर की अदालत ने 9 साल की बच्ची के साथ रेप और हत्या के मामले में आरोपी को फासी की सज़ा सुनाई है। इस हत्याकान में आरोपी के साथ उसके माबाप भी शामिल थे जिसके लिए कोट ने उने भी सजा सुनाई है मुझरूम कमलेश ने बच्ची के साथ रेप किया और फिर उसकी हत्या करके उसके दस टुकड़े कर दिये इतना ही नहीं टुकड़े करने के बाद बोरे में भर कर खंडर में फेक दिया ताकि कोई ढूंडना सके इस दौरान आरोपी के माबाप भी टुकड़ों को ठिकाने लगाने में साथ थे माबाप ने दिया आरोपी बेटे का साथ गुदैपुर की बॉक्सों कोट ने फैस्टा सुनाया और आरोपी कमलेश को मुझरिम करार देते हुए फासे की सजा सुनाई रिपोर्ट के मताबिक कोट से बहर आते ही आरोपी कहने लगा कि वो निर्दोश है और उसने माबाप को बचाने के लिए ये जुर्म अपने सिर पर लिया है उसने कहा कि मुझ पर दबाव बनाया गया जिसके बाद ये जुर्म मैंने कबूल किया है कमलेश ने ये भी कहा कि वो इस फैसले को हाई कोर्ट में अपील करेगा कोर्ट में कमलेश के माबाप को चार-चार साल की जील की सजा सुनाई है हैरानी की बात ये है कि जब कोर्ट ने आरोपी को फांसी की सजा सुनाई तो उसकी चेहरे पर कोई शिकत नहीं थी मामला पूरे सिलसलेवार से पताएं तो कमलेश घर पर अकेला था वो अपने फोन पर अश्लील फिल्में देख रहा था तब ही उसे ये बच्ची दिखाई दी कमलेश ने बच्ची को चॉकलेट के बहाने से अपने पास बुलाया और जाल में फसाया घर पर बुलाकर लड़की के साथ रेब किया कमलेश ने अपने नापा के रादों को अंजाम दिया और जब बच्ची को उठाने की कोशिश की तो वो उठना सकी क्यूकि उसकी मौत हो चुकी थी जिसके बाद आरोपी ने बात्रूम में रखी चुरी और पत्थर से बच्ची के हाथ पैर के टुकडे किये जब इस बारे में आरोपी के माबाप को पता चला तो फिर तीनों ने मिलकर घर से दूर शब के टुकडे फेकने का प्लान बनाया और बोरे में डाल कर घर से 200 किलोमीटर दूर तुकडे खंडा में फेक दिये बताया जा रहा है कि बच्ची कमलेश को भईया कहकर बुलाती थी और अक्षा बंदन पर राखी भी बानती थी 29 मार्च को बच्ची के परिवार ने शिकायत दर्च कराई थी उस दिन बच्ची चार बजे स्कूल से आई थी और फिर अपने कपड़े बदल कर ये बोल कर बाहर गई कि वो अपने ताउजी की घर जा रही है लेकिन उस दिन वो वापस घर नहीं आई पुलिस को शिकायत मिलने पर डॉक स्कूल की मदद से बच्ची के शव के टुकड़े खंडर से बरामत किये कोट ने अब इस मुझरिम को फासी की सजा सुनाई है और साथ ही उसके माबाप को चार-चार साल की जेल की सजा सुनाई है